हेलो, नमस्कार, आप सभी कैसे हैं? मुझे उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो मैं आ गया हूं, आपका जो सेशन चलता है कंटिन्यू डेली, वो सेशन स्टार्ट हो गया है। और चलिए जब भी सभी लोग लाइव जुड़ेंगे एक बार तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। आज का पहला क्वेश्चन है मेरे दोस्त, आज का पहला क्वेश्चन है, मुख्यमंत्री योगी ने अपशिष्ट पदार्थों से चारकोल उत्पादन हेतु संयंत्र की स्थापना के लिए एनटीपीसी के साथ कहां समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? Where did Chief Minister Yogi sign the memorandum of understanding with NTPC for setting up a plant to produce charcoal from waste materials? A है लखनऊ, बी है कानपुर, सी है आगरा और डी है गोरखपुर। तो सर इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर क्या है? सही आंसर है सर इसका D is the right answer, Gorakhpur. और <clears throat> गोरखपुर में योगी आदित्यनाथ ने क्या दो सौ तैंतीस दशमलव दो शून्य करोड़ रुपए की विकास परियोजनाओं का तोहफा दिया है गोरखपुर को। ये क्या है? योगी आदित्यनाथ का विधानसभा क्षेत्र है और ये मेरा होम टाउन भी है। तो उत्तर प्रदेश सरकार की ओर से जारी बयान के मुताबिक मुख्यमंत्री की मौजूदा मौजूदगी में कचरे से चारकोल बनाने का प्लांट लगाने के लिए नगर निगम यानी गोरखपुर नगर निगम और NTPC, NTPC national thermal power corporation के बीच क्या हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है। इसमें से थोड़ा सा आइए देखते हैं। बात करें सर गोरखपुर, तो गोरखपुर में गोरखपुर में गीता प्रेस है, गोरखपुर में ही गीता प्रेस है और गीता प्रेस की सौवीं शताब्दी पर 2022 का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, गांधी शांति पुरस्कार गांधी शांति पुरस्कार किसको दिया गया? गोरखपुर के गीता प्रेस को दिया गया, ठीक है। कौन सा? 2022 का ये गांधी शांति पुरस्कार क्या है? 2022 का है। और देखिए <clears throat> प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी खुद गए थे ये शताब्दी वर्ष पे गोरखपुर में, और यहाँ पे गीता प्रेस को क्या दिया गया? गांधी शांति पुरस्कार दिया गया। हालाँकि इस पर डिस्प्यूट भी बना कि गांधी गीता प्रेस क्या है, एक रिलीजियस रिलीजियस पब्लिशर है, रिलीजियस पब्लिकेशन है जो गीता और रामायण जैसी धर्म ग्रंथ छापता है। तो इसमें क्या है, एक पर्टिकुलर रिलीजन को बढ़ावा देने की बात की जा रही है। हालाँकि ये डिस्प्यूट हुआ था, लेकिन फिर भी कोई बात नहीं। और जहां तक बात करते हैं सर एनटीपीसी की, किसकी? एनटीपीसी की, नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन, देश के कुल बिजली उत्पादन का 25% बिजली का उत्पादन कहाँ पे होता है? एनटीपीसी के द्वारा ही किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर यूपी में बात करें सर तो यूपी में टोटल कितने? 75 डिस्ट्रिक्ट हैं, 75 जिले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who is the author of the drop of the last cloud? Drop of the last cloud के लेखक कौन है? ए है झुम्पा लाहिड़ी, बी है संगीता जी, सी है किरण देसाई और डी है सुधा मूर्ति। तो सर इसका सही आंसर है क्या? B is the right answer, Sangeeta ji सही आंसर है। Drop of the last cloud book है। चलिए ये देखिए, जैसा कि आपको पता है ये मेरा टेलीग्राम चैनल है। देखिए यहाँ पे लिखा नहीं है, लिख देता हूँ क्या है, Economics with Maan, economics with Maan Telegram channel है। यहाँ से आप पीडीएफ पा सकते हैं और हर एक तरह से एग्जाम से रिलेटेड हर एक आपकी इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिल जाएगी, तो आप इसे ज्वाइन कर लीजिए। ये मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इस पर और किसी भी तरह की क्वेरी को पूछ सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, लॉस एंजल्स 2028 में कौन सा खेल शामिल किया गया? Which sports has been included in Los Angeles 2028? A है क्रिकेट, बी है गतका और सी है खो खो और डी है योगा। तो सर इसका सही आंसर क्या है? सही आंसर है क्या? क्रिकेट। क्रिकेट को शामिल किया गया लॉस एंजल्स जो यूएसए अमेरिका में होगा 2028 का। ये कौन सा, ये कौन से नंबर का होगा सर? थर्टी फोर्थ ओलंपिक होगा, थर्टी फोर्थ थर्टी फोर्थ ओलंपिक गेम होगा, चौंतीसवां ओलंपिक गेम होगा, जिसमें क्रिकेट को शामिल किया गया है। देखिए, इसमें पाँच और नए खेलों को शामिल किया गया है, जिसमें टी ट्वेंटी क्रिकेट, महिला एंड पुरुष दोनों, यानी मेंस एंड वुमेन्स दोनों, बेसबॉल, फ्लैग फुटबॉल, स्क्वैश और लेक्रोस शामिल हैं। ठीक है, ये पाँच गेम इस बार के ओलंपिक, इस बार नहीं मतलब अगली बार 2024 का नहीं 2028 का। इस खेलों के लिए 10 सी एग्जीक्यूटिव कमेटी ने मंजूरी दे दी है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 23 जून अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। इसके सदस्य किसके? आईओसी, आईओसी है, सॉरी, आईओसी की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने मंजूरी दे दी। आईओसी क्या है? इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की एग्जीक्यूटिव कमेटी ने मंजूरी दी है। इसकी स्थापना, आईओसी की स्थापना कब हुई थी? 23 जून अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। इसमें कितने सदस्य देश हैं? 103 सदस्य देश हैं। ठीक है, इसका जो मोटो है क्या है? सिटियस अल्टियस, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओलंपिक का मोटिव क्या है? सिटियस अल्टियस फोर्टियस कम्युनिटर, ये सब क्या है? लैटिन भाषा का वर्ड है जिसका मतलब होता है faster, higher, stronger and together. तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये क्या motto of the IOC, International Olympic Committee का मोटो क्या है। ठीक है, तो आइए देखते हैं थोड़ा सा आगे। <clears throat> Olympic committee यह एक क्या है? गैर सरकारी खेल संगठन है। It is a non governmental sports organisation. यह ओलंपिक खेलों के लिए आयोजन का सर्वोच्च क्या है? प्राधिकरण है, ऑर्गेनाइजेशन है। इसका जो मुख्यालय है, इसका मुख्यालय कहाँ? स्विट्जरलैंड के लुसाने में है। कहाँ पे सर? लुसाने स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, लाजेन लिखा है। ठीक है, और इसकी स्थापना कब हुई थी? 23 जून अठारह सौ चौरानवे में हुई थी। थोड़ा सा मैं आपको बता दूँ, 2020 ओलंपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तो इसको लिखेंगे जरूर। 2020 ओलंपिक जो कब खेला गया? 2021 में खेला गया। किस नाम से? Tokyo Olympic. Tokyo Tokyo Olympic Japan में खेला गया। ठीक है, और ये कौन से नंबर का था सर? ये था 32 नंबर का। और 33 नंबर का खेला जाएगा पेरिस में। कहाँ पे? पेरिस फ्रांस में। बत्तीसवां ओलंपिक कहाँ पे? पेरिस फ्रांस में खेला जाएगा। कब? 2024 में। देखिए 2020 में होना था तो कोविड की वजह से नहीं हुआ, 21 में हुआ था टोक्यो ओलंपिक, जिस कहाँ पे? जापान में।
अगला ओलंपिक कहाँ पे होगा? 2024 का, फ्रांस में। और जो थर्टी फोर्थ होगा, ये कहाँ पे होगा? लॉस एंजल्स, लॉस एंजल्स कहाँ पे? यूएसए 2028 में। और इसमें क्रिकेट को शामिल किया गया है, men's and women's T twenty cricket को शामिल किया गया और पाँच और गेम को शामिल किया गया जो मैंने आपको बता दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए 103 जो मेंबर कंट्री हैं इसमें बता दिया आपको, ठीक है। अच्छा, लिखा भी 2024 का ओलंपिक कहाँ पे होगा? पेरिस में, फ्रांस में। ये क्या ग्रीष्मकालीन ओलंपिक, समर ओलंपिक बोलते हैं इसको। अच्छा, शीतकालीन ओलंपिक जिसको विंटर ओलंपिक बोलते हैं, ये कहाँ पे? मिलानो कार्टिना में होगा 2026 में। और जो अगला ग्रीष्मकालीन है ये 2028 ओलंपिक लॉस एंजल्स कब? अमेरिका में होगा 2028 में। इसी में क्रिकेट को शामिल किया गया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये जितने भी कंटेंट आप देख रहे हैं बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिए मेरे दोस्त, मैंने आप सभी के कहने पे ही, आप सभी के मैसेज आ रहे थे, मैंने बोला आपकी क्लास का एक सिंगल क्वेश्चन का लॉस नहीं होगा, ठीक है। अभी मैं आपका स्टैटिक का क्वेश्चन बना रहा हूं, अभी थोड़ा टाइम लग जाएगा, दो चार दिन हो सकता है। इस वीक से पहले पहले मैं स्टैटिक की भी वीडियो डालूंगा, जिसमें इंपॉर्टेंट आपके जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, खास करके दिल्ली पुलिस के जो एग्जाम है, उसमें कम से कम आपके 200 से 300 प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में डालूंगा स्टैटिक का, जहां से आपके 99% क्वेश्चन पूरी पॉसिबिलिटी है। और जो करंट अफेयर करा रहा हूं मेरे दोस्त, मैं ऑफलाइन क्लास में पढ़ाता हूं तो आपको खुद बताता भी हूं और आपको रियलाइज भी होता होगा। आप एक एक क्वेश्चन को आप देखिए, ये क्लास क्या है, लैपटॉप से लाइव है, ठीक है, डिजिटल बोर्ड से नहीं है, तो लैपटॉप से लाइव है क्योंकि टाइम की प्रॉब्लम है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि आप क्वेश्चन की क्वालिटी देखिए, कंटेंट की क्वालिटी देखिए, और आपको at the end sir question ही बनाना है। क्लास लैपटॉप से हो या डिजिटल बोर्ड से, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आपके एग्जाम में क्वेश्चन बनेंगे, आपका सिलेक्शन होगा, इसी पे डिपेंड करता है। आप कहाँ से पढ़े हैं, किससे पढ़े हैं, बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता। एक एक क्वेश्चन के लिए मैं काफ़ी मेहनत करता हूँ, आप ट्रस्ट कर सकते हैं मेरे ऊपर। और आपने इतने दिनों से क्लास लगाया है तो डेफिनेटली ट्रस्ट करते होंगे। तो मैं आपके भरोसे पे पूरा खरा उतरने की कोशिश करता हूँ। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है मेरे दोस्त, आप चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिए और थोड़ा सब्सक्राइब करवा दीजिए, ताकि चैनल क्या हो ट्रेंडिंग में आ जाए, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ सकें, ठीक है। अभी नया है तो जो बच्चे मेरे पुराने थे, जो दूसरे चैनल पे साथ जुड़ते थे, उनको शायद नहीं पता, तो एक बार आप देख लीजिए, ठीक है, ताकि सबके तक ये क्लास पहुंच सके। देखिए अगला क्वेश्चन है क्या, डैश एक वन्य जीव संरक्षण पहल प्रोजेक्ट नीलगिरी तरह शुरू की है। किसने? उत्तर प्रदेश ने, बी है तमिलनाडु ने, सी है केरला ने और डी है आंध्र प्रदेश। तो सही आंसर है क्या सर? बी तमिलनाडु। क्या?
तमिलनाडु। तमिलनाडु ने एक वन्य जीव संरक्षण पहल जिसका नाम है प्रोजेक्ट नीलगिरी तरह शुरू किया। किसने? तमिलनाडु ने। अच्छा, तमिलनाडु के सीएम कौन है सर? सीएम कौन है यहाँ के? एम के स्टालिन। एम के स्टालिन इसके मुख्यमंत्री हैं। और यहाँ पे सर लोकसभा सीट कितनी है? लोकसभा सीट है थर्टी नाइन और राज्यसभा सीट कितना है? अपर अपर हाउस की कितना? एटीन है। अठारह राज्यसभा और उनतालीस लोकसभा की सीट है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट और क्वेश्चंस हैं स्टैटिक के, इसको लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। तमिलनाडु ने वन्य जीव संरक्षण पहल प्रोजेक्ट नीलगिरी तरह लॉन्च की है। इस परियोजना का उद्देश्य लुप्त प्राय नीलगिरी तरह की रक्षा करना, ठीक है, जो पश्चिमी घाट की मूल प्रजाति है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, Satyajit Ray life time achievement पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? Who has been given the Satyajit Ray literary life time achievement award 2023? ए है माइकल डगलस, बी है जिंको गोटो, सी है सुदीप्तो सेन और डी है पास्कल चामंस। तो ए बी सी डी सही आंसर बताएँगे और सही आंसर क्या है जल्दी बताएँगे। A is the right answer, Michael Douglas. कौन? माइकल डगलस, ये हॉलीवुड अमेरिकी अभिनेता हैं, ठीक है। इनको क्या मिला? Satyajit Ray life time achievement award 2023 दिया गया है। देखिए, हॉलीवुड के अभिनेता और निर्माता माइकल डगलस को सत्यजीत रे पुरस्कार 2023 दिया गया है। Satyajit Ray life time achievement पुरस्कार, इसकी स्थापना कब हुई थी? 1999 में, जो तीसवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में, ठीक है, ये दिया गया, ठीक है। और इसकी स्थापना यानी Satyajit Ray life time achievement की स्थापना कब हुई थी? 1999 में, तीसवें लाइफ टाइम, तीसवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में इसको किया गया था, ठीक है। ये उन व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जिनके असाधारण योगदान से सिनेमा की दुनिया को अत्यंत समृद्धि और उन्नति मिली है। सिनेमा में उल्लेखनीय प्रदर्शन के लिए दिया जाता है। Satyajit Ray life time achievement पुरस्कार 2022 किसको दिया गया है? कार्लोस सौरा, कहाँ के हैं? स्पेन के। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। क्वेश्चन है, who has been named the ICC men's player of the month for September 2023 by the ICC? ICC द्वारा सितंबर 2023 के लिए ICC men's player of the month किसे चुना गया? ए है विराट कोहली, बी है शुभमन गिल और सी है मोहम्मद सिराज और डी है रोहित शर्मा। तो मेरे दोस्त आप सभी को पता होगा, तो चलिए, नहीं पता तो मैं बताता हूं आपको। क्या शुभमन गिल को क्या सितंबर मंथ का ICC player of the month चुना गया? किसको? शुभमन गिल, इंडियन क्रिकेटर है, ओपनर है, शुभमन गिल को दिया गया। ठीक है, चलिए तो <clears throat> कहते हैं सर पढ़ना है, सर पढ़ना क्यों है? पढ़ना इसलिए है सर कि आपको अपने सपने पूरा करना है, आपके अपनों के लिए, आपके अपने सपनों के लिए पढ़ना है सर। अब बिल्कुल पढ़ना है, ना मन करे तो भी पढ़ना है। और खास करके अभी जिनके एग्जाम दिल्ली पुलिस के हैं उनको तो भी कैसे भी करके पढ़ना है, मन नहीं करता बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता, आपको पढ़ना ही है। और जहां तक रही करंट अफेयर की बात, तो आपके एग्जाम में पंद्रह प्लस क्वेश्चन आपको करंट से देखने को मिलेंगे, स्टैटिक मिला लेंगे तो बीस प्लस हो जाएंगे। ठीक है, तो आपको ये क्लास लगानी ही पड़ेगी। ठीक है, लगाएंगे काफ़ी ईजी हो जाएगा। आप समझिए, बहुत ज़्यादा आर एन डी करके मैं ये कोर्स क्लास ले आता हूँ। पीआईबी से लेके thehindu, indianexpress, Hindi newspaper, बहुत सारे सोर्सेज यूज करता हूँ ताकि अच्छा कंटेंट मिल सके। देखिए, वहीं इंग्लैंड के खिलाफ शानदार प्रदर्शन करने वाली श्रीलंका की जो महिला खिलाड़ी है, क्या नाम है? चमीरा अथापथु को क्या मिला है? ICC women's player of the month. किसको? चमीरा अथापथु को ICC women's player of the month चुना गया सितंबर के लिए। और मेंस में किसको? शुभमन गिल को चुना गया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक और जापान द्वारा किस देश में लचीला और समावेशी आपूर्ति श्रृंखला संवर्धन राइज पहल शुरू की गई? In which country was the resilient and inclusive supply chain enhancement, RISE का फुल फॉर्म क्या है? Resilient and inclusive supply chain enhancement initiative launched by the World Bank and Japan. विश्व विश्व बैंक और जापान द्वारा किस देश में लचीला और समावेशी आपूर्ति श्रृंखला संवर्धन राइज पहल का शुरू की गई? ए है मोरक्को, बी है एल्जीरिया और सी है लीबिया और डी है ट्यूनीशिया। तो सर इसका जो सही आंसर है क्या है? इसका जो सही आंसर है A is the right answer, Morocco. Morocco बिल्कुल सही आंसर है। विश्व बैंक और जापान ने मोरक्को में लचीला और समावेशी आपूर्ति श्रृंखला संवर्धन राइज पहल शुरू किया। ठीक है, यह पहल उभरते हुए बाजारों और विकासशील देशों को उनके स्वच्छ ऊर्जा उत्पाद विनिर्माण का विस्तार करने और खनिज उद्योगों में उनकी भागीदारी बढ़ाने में सहयोग करके रोजगार सृजन और जलवायु परिवर्तन की दोहरी चुनौतियों से निपटने के लिए डिजाइन की गई। ठीक है, ये डेवलपिंग कंट्रियों के स्वच्छ और ऊर्जा उत्पादक विनिर्माण क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए यह समझौता किया गया। कहाँ पे? विश्व बैंक और जापान ने मोरक्को में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, in which city Mesolithic rock art was recently discovered in Mancheriwala forest tract park. हाल ही में मंचिरवुला वन ट्रैक पार्क में मेसोलिथिक रॉक कला की खोज किस शहर में की गई थी? ए है बेंगलोर, बी है हैदराबाद, सी है चेन्नई और डी है मुंबई। तो ए बी सी डी सही बताएँगे, इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर है sir B is the right answer. कहाँ पे? हैदराबाद में। देखिए ये क्या है, हैदराबाद के पास ही क्या मंची वेरुला फॉरेस्ट ट्रैक पार्क में एक महत्वपूर्ण पुरातात्विक खोज की गई। यह प्राचीन शैलियों से मध्य मध्य पाषाण काल के प्रतीक होने का सिंबल है, जिसकी जो पेंटिंग है वो लाल रंग में है। तीन कछुए हैं यहाँ पे, एक मछली और एक ज्यामितीय रूपांकन दर्शाती है इसकी सभ्यता को। ये पेंटिंग लगभग सर छह हजार से बारह हजार साल पुरानी है, जो इन्हें मेसोलिथिक युग के अंतर्गत रखती हैं, ये जो दस हजार से चार हजार ईस्वी पूर्व तक फैला हुआ था। ठीक है, आज से अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन है सर, तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच दो तेईस का आयोजन भारतीय वायुसेना की किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया? तो तटीय सुरक्षा अभियान सागर कवच 223 कहाँ पे हुआ? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और पुडुचेरी तीनों जगहों पर। तो सही आंसर क्या है? D is the right answer. आइए देखते हैं। भारतीय नौसेना ने आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी में सभी समुद्री सुरक्षा एजेंसियों को शामिल करते हुए दो दिवसीय व्यापक तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच जीरो टू ट्वेंटी थ्री का आयोजन किया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सर, वर्ष 2023 में विश्व प्रवासी पक्षी दिवस कब मनाया गया? When was World Migratory Bird Day observed in the year 2023? A है 14 अक्टूबर, बी है टेंथ में, सी है 17 अक्टूबर और डी है 11 अक्टूबर। तो सर सही आंसर क्या है इसका? इसका सही answer A is the right answer, 14 October. क्या? 14 14 अक्टूबर। यह क्या है? 2006 से मनाया जाता है, हर साल मनाया जाता है। और 23 में इस साल क्या 13 मई और 14 अक्टूबर को विश्व प्रवासी पक्षी दिवस मनाया गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है सर, माखीर अदरक का संबंध किस राज्य से है? ए है मणिपुर, बी है नागालैंड और सी है मेघालय और डी है त्रिपुरा। माखीर अदरक, अदरक समझते हैं ना, जो चाय में पड़ती है अदरक, ठीक है। माखीर अदरक का संबंध किस राज्य से है? तो सर माखीर अदरक का संबंध किस राज्य से है? तो इसका सही आंसर है क्या? C is the right answer, Meghalaya से। किस राज्य से? मेघालय से।
ठीक है, ये क्या है? ट्रिनिटी सयू 2021 में इनको क्या मिला? पद्मश्री है, मिला है। किस लिए? हल्दी ट्रिनिटी के लिए। हल्दी ट्रिनिटी के नाम से भी जाना जाता है, जिन्हें मेघालय में लाकाडोंग हल्दी की खेती को बढ़ावा देने में उनके काम के पहचाना जाता है। यानी हल्दी की खेती को बढ़ावा देने के लिए इनको जाना जाता है ट्रिनिटी सयू, जिसको 2021 में पद्मश्री दिया गया। ठीक है, अब राज्य के अद्वितीय माखीर अदरक को बढ़ावा देने पर ध्यान केंद्रित कर रही है। अब क्या है, ये राज्य में अदरक की खेती को बढ़ावा देने पर विशेष फोकस कर रही हैं। माखीर अदरक अपने विशिष्ट तीखेपन और औषधीय गुणों के लिए जाना जाता है। इसकी जो स्पेशलिटी है, इसकी जो क्वालिटी है, कौन सी? माखीर अदरक। याद रहे किस राज्य का है, किस राज्य का है सर? मेघालय का। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, जैसा कि हम हर दिन एक देश के बारे में करते हैं, तो आज हम किसकी बात कर रहे हैं? बोत्सवाना, अफ्रीका महाद्वीप की। तो इसकी राजधानी क्या है? गाबोरोनी। मुद्रा क्या है? बोत्सवाना पुला। राष्ट्रपति कौन है? मोकग्वेत्सी, मोकग्वेत्सी मसीसी। पड़ोसी देश कौन कौन सा? Namibia, Zimbabwe, South Africa, Zambia. Botswana के 70% हिस्से में क्या है? कालाहारी मरुस्थल है। और जवानेंग खदान और कारोवे खदान, आरोपा खदान, ये हीरे की प्रमुख खदान है, प्रमुख माइंस है हीरे की। कहाँ पे? बोत्सवाना में, जो अफ्रीका महाद्वीप का देश है। ठीक है, बोत्सवाना में दो प्रमुख यूनेस्को साइट्स हैं, कौन सी? सोडिलो और ओंका Okavango delta. Monalanong hill Botswana की सबसे ऊंची चोटी है और ओकावांगो नदी बोत्सवाना की सबसे लंबी नदी है। तो ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको लिख लेंगे। आगे देखिए, अगला क्वेश्चन है, किस संयुक्त राष्ट्र संगठन ने वित्तीय साक्षरता और डिजिटल उत्पादकता के क्षेत्र में भारत में 10 लाख से अधिक युवाओं को प्रमाणित करके एक उल्लेखनीय मील का पत्थर हासिल करते हुए passport to earning P to E पहल शुरू की है? Which United Nations organization launched the passport to earning P to E initiative achieving a remarkable milestone by certifying more than 1 million youth in India in the field of financial literacy and digital productivity? A है यूनेस्को, बी है यूनिसेफ, सी है यूएनआईडीओ और डी है सर क्या? यूएनएचआरसी। तो सर इसका जो सही आंसर है, इसका सही आंसर क्या है? B is the right answer. क्या? United, United Nations United Nations International United Nations International Children's Emergency United Nations International Children's Emergency Fund, क्या नाम है? United Nations International Children's Emergency Fund. ये क्या है? यूनिसेफ का पूरा नाम है, यूनिसेफ का। इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी सर 11 दिसंबर 1946 को, 1946 को। मेंबर कंट्री कितने हैं इसमें? 190 देश हैं। तो क्या है ये? चिल्ड्रंस इमरजेंसी फंड, ठीक है, चाइल्ड केयर के लिए, इन सब चीजों के लिए क्या करता है ये? लोन प्रोवाइड करता है। तो देखिए लिखा भी है कि साक्षरता, एजुकेशन और उत्पादकता के क्षेत्र में भारत, भारत में 10 लाख से अधिक युवाओं को क्या प्रमाणित करके एक उल्लेखनीय मील का पत्थर, यानी क्या देगा? पासपोर्ट टू अर्निंग, यानी कमाने का एक जरिया देगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जैसा कि हम डेली 10 का दम जो करते हैं, तो ये जो 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जिसमें से आज हम बात करेंगे। पहला है क्या, किस राज्य में विश्व का पहला थ्री डी प्रिंटेड हिंदू मंदिर बनाया जा रहा है? तो तेलंगाना में। बहुत इंपॉर्टेंट है। यह तेलंगाना में कहां पर स्थित है? सिद्दीपेट में है। अच्छा, अजीत पवार किस राज्य के उप मुख्यमंत्री के रूप में शपथ लिए हैं? 2 जुलाई 2013 को महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री बनाए गए अजीत पवार को। टी एस सिंह देव किस राज्य के उप उप मुख्यमंत्री बने हैं? 28 जून 2023 को छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री बने हैं कौन? T S Singh. Uttar Pradesh की सरकार ने प्रदेश के सभी 75 जिलों में 948 विरासत वृक्षों के संरक्षण और सौंदर्यीकरण के लिए कौन सी योजना प्रारंभ की है सर? तो 19 जुलाई 2023 को सरकार ने विरासत वृक्ष अंगीकरण योजना को शुरू किया है। विरासत वृक्ष अंगीकरण, इसमें सबसे ज्यादा वृक्ष कहाँ पे लगाए गए? 5 जिलों में, जिसमें सबसे ज्यादा कहाँ पे? वाराणसी में, फिर कहाँ पे? प्रयागराज में, फिर हरदोई में, फिर गाजीपुर में 35, उन्नाव में 34। ठीक है, वाराणसी में 99, प्रयागराज में 53, हरदोई में 37, गाजीपुर में 35, उन्नाव में 34 वृक्ष लगाए गए। कुल कितने? 948 वृक्ष लगाए गए। ठीक है, क्वेश्चन है, कितने विपक्षी दलों ने वर्ष 2024 के जो लोकसभा चुनाव होने वाला है, कौन सा एटीन्थ नंबर का, अठारहवें नंबर का, उसमें एनडीए नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस जिसको बीजेपी बोलते हैं, का मुकाबला करने के लिए इंडिया का गठन किया है। तो देखिए 17-18 जुलाई 2023 को कितने 26 पार्टियों ने मिलकर इंडिया का गठन किया है और इंडिया का पूरा नाम क्या है? भारतीय राष्ट्रीय विकासात्मक समावेशी गठबंधन, Indian national development inclusive inclusive Alliance, ठीक है, Indian national development inclusive Alliance India का पूरा नाम है। कितने 26 पार्टियों ने मिलकर बनाए हैं। चलिए, केंद्र सरकार द्वारा अभी हाल ही में मणिपुर हिंसा की जांच हेतु जिस अध्यक्ष की अध्यक्षता में कमेटी गठन की गया किया गया, उनका नाम क्या है? अजय लांबा। ये गुवाहाटी उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं। इन्हीं की अध्यक्षता में क्या केंद्र सरकार के द्वारा मणिपुर हिंसा की जांच करने के लिए कमेटी गठित की गई है। अगला क्वेश्चन क्या है? राष्ट्रीय संस्थागत रैंकिंग फ्रेमवर्क का वर्ष 2023 में कौन सा संस्करण जारी किया गया? तो सर 5 जून 2023 को आठवां एडिशन जारी किया गया। तो देखिए सर, आज का क्वेश्चन कंप्लीट हुआ और जितने भी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हो सकते थे, देखिए आप पढ़ते हैं घंटों घंटों वाले जो क्लास होती है उसका कोई बहुत ज़्यादा एडवांटेज नहीं है। उसमें मैं भी आलतू फालतू किधर के क्वेश्चन लगा के आपका व्यूज बढ़ाने का अलग हिसाब है, तो सर उस पर मैं ज़्यादा फोकस नहीं करता। काम की जो चीज़ है, मैंने बोला पढ़ रहे हैं अच्छी बात है, लेकिन क्या पढ़ना है ये जानना बहुत ज़रूरी बात है, ठीक है। मैं पढ़ा रहा हूँ या कोई पढ़ा रहा है वो बात नहीं, मैटर नहीं करता। मैटर ये करता है कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ एग्जाम ओरिएंटेड है कि नहीं। तो अभी आप पढ़ रहे हैं, आप प्रैक्टिस सेट लगा रहे होंगे तो आपको पता भी चल जाएगा। बहुत सारे बच्चे भी जो एग्जाम दे के आए हैं उनके रिव्यू भी बहुत अच्छे आ रहे हैं। तो मुझे मेरा पूरा एकदम फोकस होता है आपके एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट प्रोवाइड करने का, तो आप थोड़ा सा भरोसा रखिए। और चलिए आज की क्लास को यहीं पे कंप्लीट करते हैं। तो आप सभी का thank you so much class देखने के लिए। और एक बार फिर से बोलेंगे, अगर क्लास अच्छी लगी हो, थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो मेरे दोस्त आप सभी क्लास को एक बार शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। Thank you so much. आप सभी का दिन शुभ हो। Thank you.